गुद्बानिंग तू आल वेलकम तू मैं यूटूब चैनल आज में आप लोग को बताऊंगा की हाट डिक्स 3F0 एरर क्यों आ रहा है इसका सल्यूशन क्या है फस्ट हम लोग क्या करेंगे बूट डिवाइस नॉट फाउंड यहाँ पे हम बूट डिवाइस नॉट फाउंड लिख रहे मतलब सर्फफ अफल हाट इसको टेस्ट करेंगे यह ठीक है कि नहीं तो यहाँ पर मेंसन हो रहा है कि स्कीन पे एक टुवा हाई्ट्यू शिस्टम डाइगीश क्लिक करेंगे यहाँ पे मेृमोरी टेस्ट है और हहाट ड्रैब टेस्ट हाट ड्रीब टेस्ट पे में किया अनलाब उन्तर करेंगे तो कुक्क्ट स्था और इचय के également स्था इच्ट काहिए समा रख स्था स्वांट बाई मिल्या होगता तुस हे नीव सुस्ट्ट स्थामय नहीं एक काहिल स्थार दर्प इसका solution हम कैसे करेंगे HP laptop में OS installation एक बर करेंगे इसके लिए हम लोग क्या करेंगे ना F9 प्रेस करेंगे बूट option है F9 तो आहां पर आ गया मेरा पेंड्राइब शो कर रहा है पहले से बुटिंग किया हुआ है मेरा पेंड्रेव यहां पर एंटर करेंगे प्रेस एनीकी F1 अब उन्दर्श 7 सिलेट करेंगे वहां पर उन्दर्स 10 64 bit करेंगे एंटर करेंगे तो उन्दर्स इंसलेशन अभी स्टाट हो रहा है इसके बाद इसको नेक्स्ट करेंगे इसको इंस्टोल नहां पर क्लिक करेंगे यहां पर मेरे प्रोडट्क्ट की नहीं तो यहां पर क्लिक कर दो क्लिक कर दो हम प्रोडट्क प्रोडट्क की उसके बाद छिस्टी फ्रेट सेलेटर ने यहां पर next करेंगे next करने के बाद यहां पर I accept यहां पर next करेंगे नेक्स करने ज़े custom installation only advance यहां पर only हम लोग का 1234 drive है system drive जो है O350MB का वो source file है तो 146GB है यह है system का drive इसको हम delete करके new creation करेंगे पहले delete करेंगे इसके उपर क्लिक करके new apply करेंगे इसके बाद यहां इसके उपर फिर से क्लिक करके format होने के बाद यहां पर next करेंगे तो यहां पर next करेंगे तो windows c drive पर installation चालू हो गया यह 0% से लेके 100% होगा इसके बाद हम लोग का waste खुल जाएगा और हमारा problem solve हो जाएगा इसका मतलब यहां डिक्स इंसलेशन के बाद रॉन हो गया थैंक्यू फर वाचिंग मैं चैनल उजी टेक्स प्लीज लाइक और सब्सक्राइब जाएब